नमस्कार, आप सबका मेरे channel Bindaas cooking with Ritu में बहुत बहुत स्वागत है। जन्माष्टमी आने वाली है। जन्माष्टमी पे अक्सर लोग व्रत रखते हैं और तरह तरह की चीज़ें बनाते हैं। आज हम प्रसाद के लिए बनाएँगे मखाने की स्पेशल खीर। ये ऐसी खीर है जिसे व्रत में खाया जा सकता है और भोग भी इससे लगाया जा सकता है। पूरी तरह से केवल ड्राई फ्रूट से बनी है और दूध से, और इसमें बहुत ज़्यादा ड्राई फ्रूट्स का इस्तेमाल भी हमने नहीं किया है। हम ड्राई फ्रूट्स को किस तरह एफिशिएंटली कट कर सकते हैं, यानी ग्रेट कर सकते हैं, ये भी मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊंगी। मेरे पास एक ऐसी छोटी सी डिवाइस है जिसकी हेल्प से हम ड्राई फ्रूट्स को बहुत ज़्यादा अच्छी तरह से उनके पतली पतली जो ग्रेटिंग्स हैं वो निकाल सकते हैं और उसे बहुत सारा दिखा सकते हैं। अब हम एक कढ़ाई के अंदर सबसे पहले सिर्फ दो ड्रॉप जो है घी डाल देंगे और प्रसाद बनाना है तो मैंने घी जो है गाय का इस्तेमाल किया है। अच्छी तरह से कढ़ाई को कोट कर देंगे, इससे कभी भी हमारी जो दूध की कोई भी आप मिठाई बनाएंगे वो जलेगी नहीं। अब मैंने इसके अंदर एक लीटर full cream दूध डाल दिया और दूध को मैंने उबलने के लिए रख दिया है। इतनी देर हमारा दूध उबलेगा, इतनी देर हम बाकी की तैयारी कर लेंगे। तो इस तरह से हमें प्रसाद बनाने के अंदर केवल पंद्रह मिनट लगेंगे और ये प्रसाद पाँच कटोरी के लगभग बनकर तैयार होगा। इसके लिए मैंने एक कप मखाने लिए हैं, ये पच्चीस ग्राम है, एक चम्मच चिरौंजी ली है और दस से बारह जो है काजू लिए हैं और पंद्रह कुल मिलाकर मैंने बादाम लिए हैं। पंद्रह बादाम बहुत कम होते हैं, लेकिन देखिए अब हम उनको ग्रेट किस तरह करेंगे। ये ग्रेटर है, बाज़ार में आता है, इससे आप जितनी मर्जी पतली या मोटी, इसके पीछे एक हल्का सा क्लिप लगाए, इसकी हेल्प से बहुत पतली शेविंग्स भी आप निकाल सकते हो और आप चाहें तो मोटे-मोटे छिलके भी इसके निकाल सकते हो। अभी मैं आपको ग्रेट करके दिखाती हूँ। कुल पंद्रह बादाम है, वो ग्रेट करने के बाद कितने हमें ज़्यादा लगेंगे। इस तरह से बस इसके अंदर चार से पाँच बादाम डालिए और ग्रेट कर लीजिए और इससे हमारा काम फटाफट भी हो जाता है और आसान से भी हो जाता है। साथ में ये बिल्कुल बाज़ार जैसी जो है वो हमें कटिंग मिलती है ड्राई फ्रूट की और उसके अलावा ये सौ रुपये के अंदर अंदर जो है बाज़ार में आपको बड़े आराम से मिल जाएगा। टोटल मिला के मैंने पंद्रह जो है बादाम लिए थे और ये देखिए इसका कम से कम दो से तीन चम्मच भरकर अच्छी तरह से हमारे को बादाम के टुकड़े मिल गए हैं। इसी तरह मैं काजू के टुकड़े भी कर लूँगी। आप जिस मर्जी ड्राई फ्रूट के इसमें आराम से पतले पतले, अभी ये मैंने काफ़ी मोटे जो हैं शेविंग्स निकाले हैं, आप चाहें तो बहुत पतले भी जो हैं इनके छिलके निकाल सकते हैं। अब कुल मिलाकर हम सारे ड्राई फ्रूट को एक प्लेट में रख लेंगे। दो चम्मच हमारा बादाम है, दो चम्मच काजू, एक चम्मच चिरौंजी है और दस बारह जो है मैंने केसर के धागे लिए हैं। अब मैं इसके अंदर जो दूध उबलने रखा है उसमें से दो करछी के लगभग दूध इसमें डाल दूंगी ताकि केसर इतनी देर दूध में भीग जाए। अब हम एक फ्राइंग पैन लेंगे और उसके अंदर ये अमूल का घी है, मैंने एक अमूल का घी इस्तेमाल किया है, केवल एक चम्मच घी हम फ्राइंग पैन में डालेंगे और जो ड्राई फ्रूट हमने सारा बारीक काट कर रखा था उसको हम इसके अंदर अच्छी तरह से रोस्ट कर लेंगे। हमें इनका कलर चेंज नहीं करना, हल्की गैस पर तीन से चार मिनट तक बिल्कुल इसको इधर उधर करते हुए अच्छी तरह रोस्ट करना है ताकि इनका कच्चापन निकल जाए और जो ये घी में तले हुए ड्राई फ्रूट होते हैं इनका बहुत अच्छा टेस्ट आता है, जबकि हमने घी बहुत ज़्यादा इस्तेमाल नहीं किया।
दो मिनट के अंदर ही ये अच्छी तरह से रोस्ट हो जाएंगे। अब हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसी कढ़ाई के अंदर हम वापस से मखाने जो हमारे हैं उनको सूखा ही रोस्ट कर लेंगे। अगर आपको ज़रूरत लगे तो आप एक चम्मच desi ghee डाल सकते हैं, पर ज़रूरत हमें पड़ती नहीं है। अब इसको भूनने में हमें बिल्कुल हल्की गैस करनी है और तीन से चार मिनट तक इसे अलट पलट करते हुए अच्छी तरह से रोस्ट करना है। इनकी रोस्ट की पहचान मखाने की क्या होती है कि अगर हम इसे हाथ से तोड़कर देखेंगे तो ये एकदम से चूरा हो जाएगा। ये देखिए, गरम, बहुत गरम है। ये देखिए, ये आराम से टूट रहा है और काफ़ी कुरकुरा हो गया। इतनी देर दूध में उबाल आ गया है। अब दूध तेज़ी से उबलने लगेगा। हम तेज़ गैस पर ही ये kheer बना लेंगे और 10 मिनट में ये kheer बनकर तैयार हो जाती है। सारे ड्राई फ्रूट जो मैंने रोस्ट करके रखे हैं वो इसमें मैं ऐड कर दूँगी। इसके अलावा जो हमने मखाने रोस्ट किए हैं उसमें से आधे मखानों को तो हम मिक्सी के अंदर पीस कर पाउडर बनाएंगे। ये मैंने केसर का जो दूध है वो भी डाल दिया है। अब हम इसे तेज़ गैस पर उबलने देंगे। ये बाहर नहीं निकलेगा क्योंकि हमने इसमें ड्राई फ्रूट डाल दिए हैं, तो ये आराम से इसी तरह उबलता रहेगा। आधे मखाने मैंने पीस दिए और उनको वापस से मिक्सी में पीस कर और मैंने इसके अंदर दूध के अंदर ही डाल दिए हैं। जैसे ही हम मखानों का पाउडर दूध में डालेंगे तो एकदम से दूध जो है वो तेज़ी से गाढ़ा होगा और हमारी kheer के मखाने डालने के बाद पाँच मिनट भी गाढ़ा होने में नहीं लगते। और बाकी के आधे मखानों को मैंने इस तरह से हल्का सा चूरा कर लिया। ये देखिए कितने आराम से इसका चूरा हो रहा है, इस तरह से। और इन मखानों को भी हम वापस दूध के अंदर डाल देंगे। इस तरह से हमारी बहुत ही अच्छी kheer बनकर तैयार हो जाएगी। अब हमें इसे ज़्यादा देर नहीं पकाना है। इसके बाद चार से पाँच मिनट बस हमें और पकाना है। उसके बाद दूध इसमें चीनी डालनी है, लेकिन क्योंकि हम ये जन्माष्टमी का स्पेशल प्रसाद बना रहे हैं तो इसमें हम चीनी नहीं डालेंगे। इसमें हम डालेंगे मिश्री। एक धागे वाली मिश्री बाज़ार में आपको मिल जाएगी। प्रसाद के लिए हमेशा उसी मिश्री का इस्तेमाल किया जाता है। वो बहुत शुद्ध भी होती है और उसमें कोई इम्प्योरिटीज़ भी नहीं होती है। ये देखिए, अब kheer काफ़ी गाढ़ी हो गई है। बस अब हमें इसे गैस को बंद करना है। गैस बंद करने से दो मिनट पहले मैं इसके अंदर मिश्री डाल दूंगी। आप चाहें तो मिश्री को मिक्सी में पीस कर डाल सकते हैं, लेकिन मैंने मिश्री को इसी तरह से kheer में डाल दिया और दस मिनट बाद वो अपने आप ही घुल जाएगी क्योंकि kheer काफ़ी गर्म है। हम किनारों से भी जो मलाई जो चिपक गई थी, वैसे ज़्यादा है नहीं क्योंकि मैंने पहले ही कढ़ाई में घी लगा दिया था। तो आज का स्पेशल टिप यही है कि दूध की चीज़ बनाते समय हमें कढ़ाई को पहले ही चिकना और गीला दोनों कर लेने चाहिए या खाली गीला कर लेना चाहिए। दूसरा टिप, जो हमने ड्राई फ्रूट है उसको अच्छी तरह ग्रेट करने का तरीका देखा। ये देखिए, ये मैंने सारी मिश्री डाल दी है, पचास ग्राम के लगभग मिश्री है।
आप अगर मीठा ज़्यादा खाते हैं तो थोड़ी ज़्यादा या कम अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। बस अब हम गैस बंद कर देंगे। मिश्री अपने आप ही पाँच सात मिनट के अंदर घुल जाएगी। जब खीर थोड़ी ठंडी हो जाएगी, मिश्री इसमें घुल चुकी है और खीर काफ़ी हद तक ठंडी हो चुकी है, तो मैं इसके अंदर, क्योंकि ये प्रसाद की खीर है, दो चम्मच गुलाब जल या रोज़ एसेंस या केवड़ा वाटर जो आपके पास मौजूद हो वो आप डाल सकते हैं। आप चाहें तो इसमें इलायची का पाउडर डाल सकते हैं, पर मुझे अपने लिए पर्सनली मुझे इलायची का पाउडर मिठाइयों में खुशबू अच्छी नहीं लगती, मुझे गुलाब की या केवड़े की खुशबू अच्छी लगती है, इसलिए मैंने दो चम्मच इसमें rose water डाल दिया है। बस अब हमारी प्रसाद की खीर बिल्कुल रेडी है। टोटल तैयार करने में इसे पंद्रह मिनट का समय लगा है और ये पाँच से छः जनों के लिए पूरी अच्छी तरह से है। आप चाहें तो इसे गर्म सर्व करें या जन्माष्टमी के दिन इसे दिन में ही बनाकर रख दें और फिर फ्रिज में रख दें, और जब रात को भगवान को भोग लगाएं उसके बाद इसको ठंडी ठंडी खीर सबको सर्व करें, सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। आप इसे वैसे भी अपने घर में बना सकते हैं क्योंकि इसमें केवल दूध और ड्राई फ्रूट है। और दूसरी बात, मखाने सेहत के लिए बहुत अच्छे होते हैं। इसमें हमने चावल का इस्तेमाल नहीं किया, ना ही कोई ऐसी चीज़ जो प्रसाद में ना खा सके। ऊपर से मैंने हल्के से पिस्ता के साथ इसको थोड़ा सा गार्निश कर दिया है और थोड़े केसर के धागे डाल दिए हैं, जिससे कि ये खीर के बाउल बहुत सुंदर लग रहे हैं। आप चाहें तो इस तरह से छोटे-छोटे बाउल तैयार करके फ्रीज़र में लगा सकते हैं और जन्माष्टमी की पूजा करने के बाद प्रसाद के रूप में इनको परिवार के साथ बांट कर खा सकते हैं या प्रसाद के रूप में लोगों को भी बांट सकते हैं। इस तरह से हमारी बहुत ही अच्छी मखाने की खीर बनकर तैयार है। ओहो, मैं फिर से कहना भूल गई, अगर आप सबको मेरा चैनल पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि मेरे आने वाली सारी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। सॉरी, मैं आपको शुरू में कहना भूल जाती हूँ, मैं कहना भूल जाती हूँ, आप करना भूल जाते हैं, तो मैंने बाद मुझे बाद में याद आ गया, तो अब आप भी याद से सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए, लाइक का भी, और अगर कोई कमेंट करना चाहें तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट भी कर सकते हैं। आप सबका मेरी वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। आप सबका दिन शुभ हो।